वाध कर रहा है चिला के जैसे गुंड़ियों के एंट्री होती है सिघ्रटफय के एशू में आपको बताओंगा बाह एक बंदा डिमांड कर रहा है तो डिस्ट्पक चाहिए हमें बई इसमें डिमांड करने की मैं अभी भदरवा में हूँ और मेरे साथ आज बातचीत करने के लिए मौजूद है मनोज पाहदा जी जो कि लोग जन सक्ती पार्टी के जन्र सेक्रेटरी है और युनाइटिट भदरवा के चेर्मेन भी है डिवलेबमेंटल इशूज विकास दरहसल इन्होंने कुछ समय पहले एक मैमुरेंडम डिप्टी कमिशनर डोड़ा विकास शर्मा जी को सब्मिट किया सब्सक्राइब किया है क्या कुछ इसमें मेंशन किया है कौन सी डेवलपमेंटल जो आपने देखिए सबसे पहले जो मेमरेंडम है वह हमारे युनेटेड बदरा सिल सुसाइटी के जो जनल सेक्टरी जी हैं वहां पर दिया है उसमें जो हमारे एश्यूस थे एक तो वहां पर जो मिशीन वगएरा जो मिशीन है वो काम नहीं कर रही है तो क्रोना के समय में लोगों को अगर किस्तवार या डोडा या जमू जाना पड़ा है तो यह बहुत एक गलत चीज यहां के बहुत बड़ी डिमांड नहीं कि आप पूरी नहीं कर सकते जहां तक मेरे को लगता फारवड करें हैं कमिशनर साफ जो आटल डूलू जी हमारे उनको फारवड करें नहीं तो हम डिरेक्ट कमिशनर साफ से मिलते इसलिए क्यूंकि अगर यह चोटी जन्वन डिमांड है लोगों की है कोई बहुत बड़ी डिमांड नहीं है तो यह सब मेमरेंडम हमने वहां प कमिशनर साफ से डिरेक्ट मिलेगी अगर आप एक मेमरेंडम पेश करते हैं उनके सामने बदरवा की बात करते हैं तो अगर नहीं वो कर रहे हैं तो पूछना तो हमारा फ़र्ज है अगर पब्लिक हमें बोर ही हम नहीं पूछेंगा तो हम आज जाएंगे दो तिन पूरी ज मुझे बताएं आप कौन-कौन सी जो मेन इसुज कौन-कौन से रेस कि उसमें देखिए सबसे पहले तो यहीं मैडिकल पकड़ा क्योंगी आपको पता करोना चल रहा था लोग बहार नहीं करने के लिए जाना पड़ता है चोटी चीज है कर चोटी दिमांद यहां के लोगो टूरिस्ट आ रहा है अगर उसको कहीई पे लिफरे जूरे दोस से जवमोग बहुंत है वहां जाना पड़ेग है कि डिस्टिक के एश्यु मैं आपको बताओंगा इसमें डिमाइНड करने की है हमारा हग हाक है यह डिमाइन नहीं है इसको हक बोले जाता है हमारा हर आब आपको देना पड़े कि उन्हों मेंवरेंडम भी को दिया है इस बारे में तो यह हमारा हक है यह आपको देना पड़ेगा तो आप कैसे देंगे आप चाहते हैं कि पब्लिक रोड पे आए अब यहां से देना चाहते हैं तो आप दे दीचे क्योंकि यह बहुत परानी डिमांड यहां के लोगों की लेकिन बेसलेटी की बात करें टो बेसिक औरफ रखाख है बात करेंगे हम सबसे पहले में बात करूंबञा अगर अगर कि हम बात कर रहे हैं तो कुछ दिन पहले एक हमने खबर भी चलाई थी जिसमें लोग परेशान है एक जो वहां पर प्रेगनेट लेडी है वह बहुत परिशान थी और भी कई सारी वाप प्रेड़नेट लेडी जो इलाज कराने आये थे ट्रेटमेट कराने आये आये लोगों क कुछ लोगों का कहना था कि एक डॉक्टर है पूरे बदरवा में इलाका बहुत बड़ा है और पूरी कॉंसिच्वेंसी में तो एक डूसरी डॉक्टर को भी यहां पर एक पोस्ट देनी चाहिए यहां पर जो है वह उसको पॉस्ट करना है बिलकुल बिलकुल इस बारे में ट से मिलेंगे एक दो दिन में महीं आपको बोल रहा हूं हम उनसे पूछेंगे कि इन चीजों को आप पूरा क्यूं नहीं कर रहे हो यह कोई बहुत बड़े इशू नहीं है सर बिलकुल छोटी जैन्वन डिमांड्स लोगों की हैं आप क्यूं नहीं कर रहे हो मुझे यह समझ बडर्वा के लोगों की बातों को तवज्जो नहीं दी जाती है यह बड़ा सवाल है प्रशासन से भी और मैं आप से जाना चाहूंगा ब्लैक टॉप की बात करते हैं सबसे बड़ी बड़ी बेसिक फैसलिटी यही है कि डोड़ा बदर्वा से तक रोड एक टूरिस्ट डे इस बारे में मैं पहले भी प्रेस कांफंस अपनी कह चुका हूं कि आजाद साब के बाद यहां पर इस रोड़ का काम नहीं हुआ है यह मैं क्लियर कट बात आपको कहना चाहता हूं अजाद साब के पहले यह जो रोड थी दो घंटे यहां से डोड़ा डेड़ घंटा लगत लेकिन इनको करना यह क्यों नहीं कर रहे हैं कोई समझ नहीं आ रहा पब्लिक पूरी प्रेशान है चोटी छोटी फसेल्टी जो लोगों को बिलकुल नहीं मिल रही है रोड की होगे पानी की होगे स्प्रिंग वाटर कभी के लाश का मुद्दा हम ने उठाया नीचे वह ल अगतार अपनी कोशिशें कर रहे हैं कि बदरवा में विकास जो है किया जाए और इसी के बाद मैं आप से एक सवाल और जाना चाहूंगा थोड़ा सा मुद्दे से हटके है कुछ समय वाइरल वीडियो भी सामने देखने कि आपकी भी हमने देखी काफी सोशल मीडिया पे तो क्या कुछ एलिगेशन भी आपके उपर लगाए कुछ लोगों ने तो क्या सच्चाई क्या थी उसमें देखिए सबसे पहले तो मैं एक चीज़ आपको बोलूंगा मेरी कोई परसन लड़ाई तो बाल किसी इससे नहीं है ठीक है एक क्रोना काल के समय में एक इनसान पब वो करने की कोशिश किया आपने वहां के लोगों की सेरी में आई थिंक बिलकुल मैं आपको वही बोल रहा हूं आप सेरी रोड की बात है दुडू के लोगों ने यूनाइटड वद्रा का अपरोच किया कि यहां पर जबरदस्ती हो रही कुछ लोगों के साथ हम उसके जो जी यहां आए हमारे गाउं में लोगों को बढ़काया हम वहां पर नहीं गये हैं मैं अच्छल उस टाइम किस्टवार में था तो चलो मैं आपको यह चीज बताना जो मैंने उनको बाते गही मैं आप पब्लिक से पूछता हूं अगर करोना काल के समय एक एक इनसान वाइरस फैलाएंगे यह वाइरस क्यों फैला रहे हैं इसमें गलत क्या कि उसके बाद उनने बची को वहां पर लाके बची के उससे वीडियो बनाए जो दस साल की बच्ची है सर में आपको बताओं हमारे सनातन धरन सबाब में 10 साल की बच्ची को देवी कहा जाता है इन दोटी बच्ची वह हमारे लिए देवी रूप बाकि यह चीज हुई थी उसके उनने बहुत हम नो जी पर कारवाई करेंगे वह भीज्जा से आके सेरी मैं सरा मुझे बताओं बेज्जा क्या कहीं इंग्लैंड में थोड़ी है अपने तैसल में ही है हम तो भद्रा के बाश समय चल रहा था केसिस आए दिन वहां पर बढ़ रहे थे तो आप एक जनता के प्रतिन ही दी हैं जनता आपको देखे करते और आप ऐसे समोग करेंगे तो सर अच्छा नहीं लगता है वाकि मेरी बाल किशिंजी से परसनल कोई लड़ाई तो